भारत एक ऐसा देश जिसे संतों की भूमि कहते।
हमें मालूम ही नहीं कहाँ जाके क्या बोलना है, क्या मांगना है, भगवान के मंदिर में, देवताओं के मंदिर में जाके प्रणाम कैसे करना है, मंत्र कौन सा बोलना है, पहला फूल चढ़ाऊं कि हार चढ़ाऊं, मिठाई चढ़ाऊं कि अगरबत्ती दिखाऊं, दीप दिखाऊं, क्या करूं मालूम नहीं। चले जाते हैं, इधर वाले को देखते हैं, उधर वाले को देखते हैं, और फिर नहीं कुछ समझ में आता है तो गोविंद अर्पणम करके आ जाते, चलो भैया दे देना जरूर जो मेरी इच्छा है।
तो सभी देवता, जितने भी देवता देखें, गणपति दिन रात भगवान संकर्षण का, जो विष्णु नारायण का एक रूप है कृष्णा का, अपने उनके दोनों खड़ा उनके यहाँ पे कपोलों पे रखते हैं और दिन रात भजन गाते हैं उनका, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, दिन रात।
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
और भगवान कृष्ण ने, संकर्षण ने उनको आशीर्वाद दिया, आप इस भौतिक संसार में विघ्नहर्ता, आपकी पूजा होगी, लोग आपको, मैं इतनी शक्ति प्रदान करता हूं, आपके भजन से प्रसन्न हूं, संतुष्ट हूं, आपको लोग पूजेंगे। अनेक प्रकार के देवी देवता भगवान का भजन करते हैं, हमें उनसे तो सीखना चाहिए। हम बुद्धिमान हैं, वी आर क्वालिफाइड, और ब्रैकेट में हाईली, क्या हाईली क्वालिफाइड है ना। तो ये हाईली क्वालिफाइड मालूम नहीं कैसे भगवान के पास, भगवान का कौन सा मंत्र बोलूं, कैसे पूजा करूं मालूम नहीं। देवताओं के पास क्या जाके बोलूं, मांगू नहीं। हनुमान जी के पास जाके कहना चाहिए, हे हनुमान जी, आप जैसे ब्रह्मचारी हैं, आप जैसे भगवान के शुद्ध भक्त हैं, परम महान सेवक हैं, आपकी जो शरणागति है, आपकी जो सरलता है, ऐसी मुझे भी आना चाहिए आपके आशीर्वाद से, ताकि मैं भी श्री राम की सेवा में लग सकूं, श्री कृष्ण की सेवा में लग सकूं, अपने आप को लगा सकूं। लेकिन हमने ऐसा कभी नहीं मांगा, विचार भी शायद नहीं आया। हम एक संसार ही मांगते रहते, फूल मांगने के बजाय कांटे के पीछे लगे हैं, तो कांटा तो चुभेगा ही ना भाई। गलती किसका है? हमारा गलती है या ऊपर वाले की गलती है? किसका गलती है? पंछी है ना, पंछी, एक पंछी रहता, उसका नाम है गिद्ध। गिद्ध, क्या उसका नाम है? गिद्ध। वो बहुत ऊंचा उड़ता है आकाश में, बहुत ऊंचा उड़ता आकाश में है, लेकिन नजर नीचे सड़ा हुआ मांस पे रहता है। कहां रहता है? आकाश में रह के भी नीचे सड़ा गला महक बदबूदार मांस पे नजर रखता है। ऐसे हम लोगों की हालत है। भगवान के पास रहते हुए भी, देवताओं के नजदीक रहते हुए भी, सत्संग में आके भी, भक्तों का संग रह के भी, हमारा नजर भोग और भंडारण पे रहता है। कैसे भर लूं, कैसे सबसे ज्यादा जमा कर लूं, चाहे इसके बदले हमें क्यों ना पाप के महासागर में डूबना पड़े।
ये हमारा उस गिद्ध की तरह हम लोगों की हालत है। तो देवताओं के पास जरूर जाइए, देवताओं भगवान की सेवक हैं और भगवान की सेवक को जरूर नमस्कार करिए, प्रणाम करिए, आदर करिए, उनका सेवा सत्कार करिए। लेकिन उनसे ये मांगिए कि हे हमारे प्रिय देवतागण, आप हमें भगवान के भक्ति में लगाइए, नारायण के नाम के जप में लगाइए, नारायण के प्रेम को प्राप्त कैसे हो ऐसी बुद्धि मति हमारे अंदर जगाइए। ऐसे हम लोगों को दिन रात प्रार्थना करनी चाहिए। उपवास तो करिए लेकिन नाम जप करिए भगवान का। एकादशी जरूर करिए और उपवास का फलाहार, जलाहार, रसाहार, अनेक प्रकार के आनंद की वस्तुएं खाइए। उससे आध्यात्मिक उन्नति होगी, भगवत प्रेम प्राप्त होगा और स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। एक दिन सिस्टम को जब आप थोड़ा सा आराम देंगे तो एक चक्की को भी थोड़ा आराम मिलेगा, सेहत भी अच्छा रहेगा। हो सकता है तो निर्जला उपवास करिए, नहीं हो सकता है तो खा पी के करिए। अगर और थोड़ा सा अच्छा करना है तो एक टाइम खाइए, रात्रि को जागरण करके भजन करिए भक्तों के संग में, भागवत पाठ करिए, भक्तों का संग करिए। इस प्रकार से तुरंत कृष्ण प्रेम जल्दी से जल्दी आपको प्राप्त होगा, अनुभूति होगा। तो एकादशी हम लोग उसका महिमा सुन रहे थे, जो थोड़ा रह गया था हम आज और उसको थोड़ा सा विस्तार में आप लोगों को बताने का प्रयास किया। निवेदन कर रहा हूं कि जीवन में लीजिएगा, आपका ही मंगल होगा। हमारा उसमें सिर्फ इतना लाभ होगा कि मैं ये भगवान का संदेश, ये दिव्य संदेश आप तक पहुंचा सका। बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। और गीता जी का और भी महत्व है कि अगर आप गीता जी घर में रखते हैं या जहां भी गीता भागवत के ऊपर प्रवचन चलता है, होता है, वहां पे आप जाके श्रद्धा से प्रणाम करिए। गीता जी को, भागवत जी को, रामायण जी को प्रणाम करने मात्र से आप बहुत सारे आपके दुर्गुण नष्ट हो जाते हैं, आपके पाप दूर हो जाते हैं और ऐसे करने से आप ताजा हो जाते, फ्रेश हो जाते, हल्का हो जाते हैं, आपकी मलिनता छट जाती है, कम हो जाती है, सिर्फ प्रणाम करने मात्र से। क्यों ऐसा? क्योंकि ये गीता जी, भागवत जी भगवान का वांग्मय रूप है, शाब्दिक रूप है, शब्द के रूप में भगवान ही है। इसलिए प्रणाम करते के साथ ही हम लोग ताजा हो जाते, शुद्ध हो जाते, प्रफुल्लित अनुभव करते हैं। यहाँ बैठ के आप लोग को आनंद होता है, शांति होती है, खुशी अंदर से प्रफुल्लित है। इसका प्रमाण है कि भगवान की वाणी सुनने से ये प्रमाण है कि ये सारे आनंद, प्रसन्नता, प्रफुल्लित और आप हल्के हल्के हो जाते, शुद्ध हो जाते, पवित्र हो जाते हैं। ये साक्षात प्रमाण है। तो ये रोज करना चाहिए या कभी-कभी एक-एक साल में जब नौ दिन का कथा होगा तब करना चाहिए? एक ही दिन प्रसन्न रहना चाहते नहीं ना, रोज हर समय। तो इस प्रकार से जीव एक नई ऊर्जा के साथ, नई शक्ति के साथ, आध्यात्मिक चेतना के साथ जीव एक ऐसे तैयार होता है कि उसे लगता है अरे ये अभी तक क्यों हमारे जीवन से दूर था, ये आनंद, ये समय क्यों पीछे रह गया था। और जो बुद्धिमान है, जो जीव बुद्धिमान है, उसको पकड़ लेते हैं, ले लेते हैं, अपना लेते हैं और ऐसा जीवन बना लेते हैं। लेकिन जो कम बुद्धिमान है वो विचार में लगे रहते। जो उससे भी कम बुद्धिमान है वो सुन के इधर से सुनते और इधर से निकाल देते। और कुछ एकदम मंद बुद्धि है वो सिर्फ यहाँ बैठे, लाइट अच्छा है, वो गेट अच्छा है, प्रसाद कभी मिलेगा, किसको धक्का मार के आगे चला जाऊंगा। बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम
कृष्णा राम राम हरे हरे।
बहुत प्रसाद कितने भी आ जाने दीजिए, प्रसाद कम नहीं पड़ेंगे। भक्त तैयार हैं। छह चूल्हे के ऊपर जितना पड़ेगा उतना बनाते रहेंगे। आप रात भर खाएंगे, हम सुबह तक खिलाते रहेंगे। आप रात भर खाएंगे, हम सुबह तक खिलाते रहेंगे।
तो आनंद से प्रसाद लीजिएगा, प्रसाद भर पेट लीजिएगा, और चाहिएगा तो जाते जाते आपको बुक्स काउंटर पे से कुछ उपहार मिलेगा, उपहार लेके जाइएगा। कुछ सुंदर सुंदर ग्रंथ है, ग्रंथ लेके जाइएगा। एक ग्रंथ आपके जीवन के ग्रंथियों को खोलेगा। ग्रंथि मीन्स जो गांठ पड़ गई है, जो आपकी मलिनता को बढ़ाता है, तो सफाई करेंगे। तो इस प्रकार से गीता जी हम लोग को ऊर्जावान बनाते हैं, हम लोग को आध्यात्मिक और भगवान के शरणागत बनाने का बड़ा सरल काम करती है। सिर्फ गीता जी को प्रणाम करने से, घर में रखने से, पढ़ने नहीं आता है तो सिर्फ माथे पे लगाइए, उतना ही में भगवान कृपा कर देंगे। एक सच्ची घटना बताता हूं आप लोगों को। एक भिखारी था, भिखारी भीख मांगता था। क्या करता था? भीख मांगता था, भीख। तो भीख मांगते मांगते किसी ने मजाक से उसको, उसके हाथ गाड़ी पे बहुत सारे भिखारी चलते हैं ना, पैर नहीं होता, हाथ कटे रहते, हाथ में कपड़े घाव होता है, तो किसी ने मजाक से उसके गाड़ी में, हाथ गाड़ी में हाथ पे गीता रख दिया उसको। और वो भगवान का भक्त था, भजन गा गा के भीख मांगता था। और जब गीता मिल गया उसको, तो उसने इतना परम सौभाग्य समझा, जीवन भर उसके लिए लालायित था, पढ़ना नहीं आता था, देखा भी नहीं था, सुना था सिर्फ। अब गीता जी को देख के जोर होना शुरू किया, जोर होना शुरू किया, चुप ही नहीं होता है। भीड़ लग गई। जो भीख लोग देने वाले होते हैं रोज उनको देते थे, वो पूछते क्या चाहिए भैया, क्या चाहिए, क्या दूं, क्यों रोता है, कोई घर में बीमार है क्या, मैं दवा करा दूंगा, कुछ पैसे चाहिए क्या, मैं दे दूंगा। लेकिन वो है गीता देखता और रोता है, गीता जी का दर्शन करता और फूट फूट के रोता है, भुकार पार पार के पूरे कपड़े गीले हो गए, चुप नहीं, भीड़ लग गई, इतनी भीड़ लग गई, सब लोग पूछ रहे, पुलिस बुलाना पड़ा, क्या हुआ भाई इसको। वहां के प्रतिष्ठित लोग आ गए, क्या हुआ, क्यों रोता है, क्या चाहिए, तुमको गीता पढ़ना नहीं आता है क्या? बोला वो बात भी नहीं है। बोला ये गीता से कुछ तकलीफ है क्या? बोला वो बात भी नहीं है। बोला फिर बात क्या है भाई, पढ़ के सुनाऊं क्या? बोला वो भी बात नहीं है। कोई पंडित महात्मा बुलाऊं जो जानकार है, तुमको सुनने की इच्छा है क्या, उसकी व्यवस्था करेंगे। बोला ये भी बात नहीं है। तो बात क्या है? बोले मेरे नाथ, मेरे ठाकुर, मेरे भगवान कितने परम दयालु है, जगत के नाथ है, जगन्नाथ है, कृष्ण है, लक्ष्मीपति है, नारायण है, विष्णु है, सभी जीवों का पालन करते हैं।
सभी जीवों को पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। और ऐसे हमारे इतने महान प्रभु अपने एक छोटे से भक्त का, शिष्य का, एक सखा का, सखा के लिए क्या कर रहे हैं? ड्राइवर बने, ड्राइवर। इस गीता जी में आपने फोटो देखिए, भगवान अपने मित्र का, सखा का ड्राइवर बने, रथ चला रहे उसका। और सिर्फ इतना ही नहीं, जब युद्ध खत्म हो जाता था उसको नीचे उतारते थे उसके पैर को पकड़ के, और चढ़ने के टाइम पैर को हाथ लगा के चढ़ाते थे, बिठाते थे। संसार का कोई छोटा मोटा जीव, छोटा मोटा इसलिए कि संसार में तो छोटा ही मोटा जीव है, अहंकारी होने के कारण समझता है मैं हूं। क्या समझता है? मैं, मैं हूं, मैं मैं करते रहता है बकरे की तरह। तो संसार का कोई जीव अगर गाड़ी है, उसके पास दो चार भी है और आपका दोस्त है, आप उससे अगर मांगेंगे गाड़ी, भैया शादी है, मेहमान आने वाले हैं, जरा गाड़ी दे दो, वो गाड़ी दे सकता है, चाहिए तो ड्राइवर दे सकता है, पेट्रोल दे सकता है, लेकिन खुद ड्राइवर नहीं बन सकता, खुद आपको बिठा नहीं सकता, निकाल नहीं सकता। बोला ये सोच सोच के मेरे प्रभु कितने कृपालु, कितने दयालु, कितना प्रेम करते अपने भक्तों से, वो अपना मान भी देखते नहीं। भजन है ना, अपना मान टले टल जाए, भक्त का मान न टलते देखा, प्रभु को नियम बदलते देखा। प्रभु अपने भक्त के लिए कुछ भी, सुदामा का चरण धो के अपने सर पे छींट लिया और पी लिया, पैर धोया हुआ जल, सभी रानियां और द्वारिकावासी जम गए, फ्रिज हो गए, बर्फ के हो गए। ये कौन ऐसा आदमी है जिसको जगन्नाथ कृष्ण द्वारिकाधीश चरण धो रहे हैं और उसके जल से स्नान और पान कर रहे हैं। ऐसे परम कृपालु, परम दयालु, दीन बंधु, दयावान, प्रेम करने वाले ये भगवान कृष्ण हैं। लेकिन हम इतने बुद्धिमान हैं, पंडित जी से पूछते हैं, भैया पंडित जी दक्षिणा दूंगा भरपूर, कितना दक्षिणा चाहिए, ऐसा कोई उपाय बताओ एक घर और हो जाए, एक गाड़ी आ जाए, एक और कोई दूसरा धंधा शुरू हो जाए, गांव में भी बंगला बन जाए, शहर में नाम हो जाए।
और नाम वाम करके फिर हमारा राम नाम सत्य हो जाए, है ना, राम नाम सत्य हो जाए। जीवन में तो कभी सत्य हुआ नहीं, झूठ ही बोल रहे हैं, आखिरी में तो हो जाए। हम इतने बुद्धिमान हैं। कारण सिर्फ एक है, गीता जी घर में नहीं है, पढ़ा नहीं, शहद का बोतल लाया है घर में, खाया नहीं, तो कैसे स्वास्थ्य बढ़ेंगे, स्वाद कैसे मालूम पड़ेगा, चेहरा कैसे चमकेगा। गीता जी है लेकिन खोलते नहीं, दीपावली में झाड़ पोछ करके तिजोरी में रख देते, हवा भी नहीं लगे। छूना मत, कई लोग तो बोलते छूना भी मत। चैतन्य महाप्रभु, गौरांग महाप्रभु ने क्या कहा, न नियम न काल, उठते बैठते सोते खाते पीते कभी भी गीता जी पढ़ सकते, कभी भी हरि नाम कर सकते, कोई नियम नहीं। कलयुग के जीव इतने पतित हैं, मैंने कल आप सबको बताया था ना, गंगा जी बिचारी बड़े कंडीशन के बाद, बड़े निवेदन के बाद पृथ्वी पे आई थी कि कलयुग के जीवों को पवित्र करेगी। कलयुग के जीव नरक लोक के, दुखालय के, मृत्यु लोक के जीव इतने पतित है, गंगा जी को ही गंदी करके रख दिया, जमुना जी को ही गंदी करके रख दिया। सोचिए हम हम लोग की दशा क्या है। इसलिए हमने कहा था डायरी लिखना भाई रोज का, कितना पाप दिन भर में करते हो, सुबह से शाम तक पाप ही पाप करते हैं। साधु संत तो महात्मा कहते हैं मनुष्य का स्वभाव ही है पाप करना। क्या कहते हैं? ये कलयुगी जीव का, ये दुखालय में रहने वाले जीव का एकमात्र स्वभाव है पाप करना। और चारों तरफ देखिए वही हो रहे हैं, एक हरि नाम का व्यवस्था नहीं, बाकी दुकान का व्यवस्था है। सब पाप बेचे जा रहे हैं और खरीदे जा रहे हैं। उसमें सबसे ज्यादा है खाना पीना और ऐश्वर्य के साथ रहना, ये सभी लोग कर रहे हैं और ये पूरा पूरा पाप है। भगवान गीता में श्लोक में बताते हैं, जो बिना मुझे दिए अर्पण करता है वो महापापी है, चोर है, क्योंकि सारी चीजें मैं देता हूं। जब जल वर्षा करता हूं तो अन्न उत्पन्न होता है, और अन्न उत्पन्न होते हैं, आप उसको खाते हैं तो स्वास्थ्य बनता है, और स्वास्थ्य बनता है तो परिवार का उत्पत्ति होता है, और फिर संसार में आप आनंद करते हैं। वो मैं देता हूं और उसमें से तुम मुझे जरा भी देते नहीं, पूछते नहीं, तुम पापी हो और चोर हो।
मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं नहीं बोल रहा हूं गीता जी का भगवान के शब्दों को दोहराने का थोड़ी सी नासमझी कर रहा हूं, हो सके तो क्षमा करिए, क्योंकि आप लोगों को कठोर लग सकता है, लेकिन ये है लिखा हुआ इस भगवत गीता के श्लोक में, भगवान की वाणी को दोहरा रहा हूं। तो मैंने कल भी निवेदन किया था, जो भी खाइए भगवान को अर्पण करिए। मंत्र नहीं आता है कोई बात नहीं, एकदम सिंपल सा बोलिए, गोविंद अर्पणम। क्या बोलेंगे? गोविंद अर्पणम। भगवान क्या कहते? पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मत भक्ता प्रयच्छति। जो मुझे पत्ता, पुष्प, फल और तोयम जल ये प्रेम से अगर मुझे अर्पण करता है, मैं उसको स्वीकार करता हूं। कुछ ज्यादा नहीं मांग रहे। पत्रम, एक तुलसी का पत्ता आप लोग के पास है ना। पुष्पम, एक फूल, देखिए एक ही फूल चढ़ाई गई यहाँ प्रेम से, भगवान स्वीकार कर लेना प्लीज, और कुछ नहीं है अभी व्यवस्था। पत्रम पुष्पम फलम, कोई एक फल कुछ नहीं मिलेगा तो बेर दे देना। राम जी को सबरी ने क्या खिलाया था? क्या खिलाया था भैया जंगल में? बेर खिलाया था, कुछ नहीं था बेचारी के पास, बेर खिलाया था। तो एक केला दे देना। और तोयम जल, नल में तो जल आता है ना सबके, बहाना तो नहीं चलेगा ना, सबके घर में है नल, उसमें आता है मीठा मीठा जल है। बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
मुंबई में एक नई चीज सीखने मिलती है, बोला भैया मीठा पानी आता है, गांव में ये सुनने नहीं मिलेगा, पानी मीठा ही होता है भाई। यहाँ बोले मीठा पानी आता है क्या? ये बंबई का ऐश्वर्य है, ऐश्वर्य। ये दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य, पानी जीवों को मीठा नहीं मिलता। सोचिए कैसे हम लोग हैं, पानी नहीं मिलता है इस बंबई नगरी में। ये महाराष्ट्र जहां अनेक अनेक साधु संत महात्मा यहाँ लोग घर लेते हैं बसने के लिए, रहने के लिए, आनंद उठाने के लिए, गांव का गंगा जी का शुद्ध जल छोड़ के, तो भैया मीठा पानी नहीं मिलता, पूछना पड़ता है, या बिना पूछे ले लिया तो सर पे हथौड़े पड़ता है, क्योंकि टैंकर का पानी मिलता है। ये सच्चाई है, पीने का पानी भी शुद्ध नहीं है, हवा भी शुद्ध नहीं है, पॉल्यूशन, प्रदूषण, चारों तरफ कलयुग के जीवों ने गंध मचा दिया, गंध।
इतने बुद्धिमान हो गए, पहले रास्ते बनाए, देखिए बुद्धिमत्ता देखिए, फिर इतनी गाड़ियां बनाए, उससे भी संतुष्ट नहीं हुए, फिर इंपोर्ट करने लग गए गाड़ियों को। कोई साधु संत महात्मा नहीं किया इन्होंने। वो जानते थे कि भाई अपने लिए एक कमरा झोपड़ा ये सुख का कारण है, आनंद का कारण है। नदी का कोई तट ये हमारा आनंद का कारण है, प्रदूषण नहीं होगा, मीठा पानी पूछना नहीं पड़ेगा। लेकिन हम बुद्धिमानों ने इतना अपने आप का विस्तार किया कि न पीने का पानी है, न सांस लेने के लिए शुद्ध हवा है। अब ऑड और इवेंट करना पड़ रहा है। तो ऐसे ऐसे हम लोग पढ़े लिखे समझदार लोग हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम।
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
तो गीता जी हम लोगों को बहुत बुद्धिमान बनाती है। आप सिर्फ पढ़िए, उनको अपनाइए, ये सब दिखेगा साफ साफ कि जो नहीं पढ़ने वाले लोग हैं ना, उन्होंने क्या गंध मचाया है दुनिया भर में। ये सभी गीता जी के दुश्मन है। गीता जी को हाथ नहीं लगाया है। कहीं ना कहीं भगवान कहते ये मेरे बैरी हैं। जो भी पुत्र अपने बाप को नहीं पूछेगा, पिताजी क्या बोलेगा उसको? उसका इज्जत नहीं करेगा, उसको सम्मान नहीं करेगा, उसका आदर नहीं करेगा, पिताजी क्या बोलेंगे? ये पुत्र नहीं, नालायक है और सिर्फ उधम मचा रहे दुनिया भर में और लोगों को कष्ट दे रहे, खुद भी कष्ट भोग रहे और एक दिन चले जाएंगे कष्ट भोग भोग के। तो गीता जी पढ़िए, गीता जी घर में रखिए, गीता जी की महिमा समझ के अपनाइए, व्यवहार में लीजिए, जीवन सुंदर बनाइए, ऊंचा बनाइए और भगवत प्राप्ति के योग्य अपने आप को बनाइए, भगवत प्राप्ति कीजिए।
आप देख रहे थे परम पूज्य श्री मधुमंगल दास जी महाराज के सानिध्य में Shrimad Bhagwat KATHA का विशेष प्रसारण। ये कार्यक्रम निरंतर चलता रहे, जन जन तक हरिनाम पहुंचता रहे। भगवान श्री जगन्नाथ, बलदेव एवं सुभद्रा जी अपने स्वयं के स्थान में विराजमान हो सके। इसके लिए आप सभी दानदाताओं से अनुरोध है कि इस परम पवित्र कार्य में ज्यादा से ज्यादा सहयोग देकर भगवान की कृपा एवं प्रेम प्राप्त करें। हरे कृष्ण।